असलाम वालेकुम दोस्तों वेलकम बेक टो आ चानल इंडियन ब्लोगर फॉर जयान फूट कॉर्नर आज मैं पिसाल शेयर करूंगी मतन बियान की रेसिपी यह मैंने चावल में पानी दाल के बालने रख दियू इसमें मैंने दाल लेती जीरा और गोश्में मैंने दाल लेती ह अच्छे से मिक्स कर ली हूँ अभी मैं इसमें उपर से दन लूंगी टमाटर और कांगा फिर इसको फिर से मिक्स करके चलना के सीटी लगाने के लिए रख दूंगी जब तक गोश्म गलना जाए बीयानी का मसाला मैं अलग बनाऊंगी और चावल अलग यह चावल भी अल् कर लूंगी मैंने कांदा और बटाटी को लग से फ्राइ कर ली थी और यह अके गरम मसाले तेज पत्ता स्टार फूल दालचीनी बड़ी लाइची काली मिली लवंग और यह गोश्म मसाला भी बन गया है इसको मैं अच्छे से बून लूंगी और यह टोप में कांदा भी ब इसान के से मक्तों में डालोंके आज कीकिनी इसमाल के मसाले सब ने न की दाल के साथ खाया हुआ मैंUNT की क si बड़तों और इसमें दाल लूंगी अपना अलग से गलाया हुए गोश्म में हटाटी मैं आफालव से बटाटी में अलग ने काली थी हलके पका के कांदे के स अब इन सब को में एक ही टूप में मिक्स कर लूँगे यह फ्राइड नियन मैंने पहले ही फ्राइब करके रख ले दी अब यह रखे हुए है उपर से गार्णिश के लिए और कोटनित मसाल में दाल लूँगी दही और फिर से इसे चला लेंगे और पका लेंगे अब मैंसमें दाल लूँगी कोकर में गलायावा गोश्च और इसे अलग से भून लूँगी टॉप में यह गोश्च बूँच और इसमें दाल लूँगी बार कटावा कोट मेर अब दाल लूँगी हरी मिर्ची आदी आदी करीवी ऐसे मिक्स कर लूँगी इसमें दाल लूँगी में मतन मसाला और दाल लूँगी बिज्यानी मसाला विज्यानी का मसाला रेड़ी हो चुका है और चावल भी रेड़ी हो चुका है अब यह में कर लेंगे इसमें लेरिंग मसाला में नीचे रखी हूँ और उस पर रख दूँगी चावल मैंने तीन जगा विज्यानी बनाए थी इसलिए तीन अलग अलग टोप में हम लग कर लेंगे इसकी लेरिंग चावल के पर मैं लगा दूँगी कोट मेर और पूदिया और हरी मिर्ची और इसी के साथ हम लोग इस पर लाल जाएंगे फ्राइड आनियन इसमें हम केवड़ा एसेंस भी दालेंगे और उपर से दालेंगे तेल और लगा लेंगे इसमें कलर मैंने ओरेंज ग्रीन और रेड़ कलरी यूस करी थी भी इसको रख देंगे हम लग पास से दस मिनट की रह दमपे और भी जाने हमारी बनकर रेड़ी हो जाएगी यह मिकर रे ग्रीन वाली कलरी और भी दालेंगे और इंज कलर यह बिर्यानी का लोग है बनने के बाद बिर्यानी रेड़ी हो गई है अभी हम सब बेट जाएंगे खाना खाने के लिए आज दुफिर के खाने में लोग ने बना है मतन बिर्यानी हुआ हुआ है यह अब बाब आई बैच चुके खाना खाने के लिए आपको अमारी रेसिपी की वीडियो ची लगे हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अला फैस मेंने नेक्श वीडियो में नहीं रेसिपी और एक नए व्लोग के साथ